चलिए मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज हमें देखना है बहुत ही महत्वपूर्ण पद है सूरदास जी का। और यहाँ पर होता क्या है कि जो श्री कृष्ण भगवान हैं तो वो मैया यशोदा से शिकायत करते हैं कि जितने भी ग्वाल बाल हैं वो हम सबसे, हमसे पूरी गायें घिरवाते हैं, हकवाते हैं, जिस वजह से मेरे पैरों में असहनीय पीड़ा है। तो यशोदा मैया नाराज़ हो जाती हैं और जितने भी ग्वाल बाल हैं उनको गरियाती हैं कि भैया हम अपने बच्चे को, हम अपने बालक को मन बहलाने के लिए भेजते हैं और आप लोग उससे गैया घिरवाते हो। तो इसका बड़ा ही सजीव वर्णन हमें देखने को मिलता है। इससे पहले मैं अर्थ को पढ़ूं, कुछ शब्दों के अर्थ को जान लेते हैं। चरेहों का मतलब होता है चराना और गाय का मतलब होता है गाय, ठीक है। सिगरे मतलब होता है सभी, घिरावत का मतलब होता है छेकना या हाँकना, मूसों, मूसों का मतलब होता है मुझसे, पाए का मतलब होता है पैर, पिराए का मतलब होता है पिराना या दर्द वगैरह, ठीक है। जो ना पता ही, पता ही का मतलब होता है पता ना होना, पूछ यानी पूछना, बलदाऊ तो नाम ही है, अपनी सौ है, सौ मीन्स होता है कसम, और दिवाई का मतलब होता है दे करके। यह सुन माई, माई मतलब मैया, माँ, यशोदा ग्वालनी, ग्वालनी तो यानी ग्वाली, ग्वालनी होगी, गारी यानी कि गाली देना, रिसाई यानी कि नाराज हो जाना, मैं पठवती मतलब पहुंचाना, भेजना, अपने लड़िका को, लड़िका मतलब पुत्र को, बालक को, आबे मन बहराए, मन बहराए मतलब होता है यानी कि मन को बहलाना, मन को बहलाना। सूर श्याम मेरो अति बालक, ठीक है, प्रिय, अति मीन्स प्रिय बालक। मारत ताह रिगाई, रिगाई मतलब होता है कि दुख के मारे, ठीक है, उसको चलाकर थका डालते हैं, मतलब रिगाई बहुत ज़्यादा उसको दर्द होना, ठीक है। अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे। मैया हो न चरे हो गाय, मैया हो न चरे हो गाय। यहाँ पर श्री कृष्ण भगवान कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं यशोदा मैया से कि मैया अब मैं गाय नहीं चराऊंगा। सिगरे ग्वाल घिरावत मोसो, मेरे पाए पिराए। सिगरे यानी कि जितने भी ग्वाल बाल हैं सभी ग्वाल बाल मुझसे ही हकवाते हैं। जानती हो मैया, जितने भी ग्वाल बाल हैं सब मुझसे ही घिरवाते हैं, छिकवाते हैं, हकवाते हैं। मेरे पाए पिराए, और मेरे पाँव जो है, मेरे पैर जो है बहुत दर्द कर रहे हैं।
जो ना पता ही पूछ बलदाऊ, मैया जो ना पता ही, अगर तुम्हें पता ना हो तो पूछ बलदाऊ, बलदाऊ जी से पूछ लीजिए। मैया अगर पता ना हो तो बलदाऊ से पूछ लीजिए, अपनी सौह दिवाए। लेकिन याद रखना, अपनी सौह, अपनी कसम दिवा करके, वरना बलदाऊ भी झूठ बोल सकते हैं मैया। श्री कृष्ण भगवान कह रहे हैं कि अगर तुम्हें पता ना हो तो बलदाऊ से पूछ लो, लेकिन अपनी कसम दिला देना। यह सुन माई जसोदा ग्वालनी, यह सुन करके ग्वालनी जसोदा मैया गारी देती जाए, गारी देने लगती है, नाराज हो जाती है, गाली देते हुए नाराज हो जाती है। कहती बताओ हम अपने मतलब ऐसा होता है क्या कहीं, गाली देने लगती है। मैं पठवती अपने लड़का को, मैया कह रही हैं कि मैं पठवती अपने लड़का को, मैं अपने लड़का को इसलिए भेजती हूँ कि आबे मन बहराई, अपना मन बहला ले। घर में रहता है, ठीक है, तो घर में रहने के बाद थोड़ा उबाऊ जीवन हो जाता है, तो मैं कहती हूँ कि भैया कि जाए ग्वाल बालों के साथ में थोड़ा मन बहला ले, ठीक है। ऐसा थोड़ी होता है कि तुम सभी लोग उससे गैया घरवाओ। सूर श्याम मेरो अति बालक, सूरदास जी कहते हैं कि यशो-, यशोदा मैया कह रही हैं कि बताओ मेरा बालक, मेरा बालक मारत ताहि डिगाए, मतलब इतना चला चला के थका दिया है कि अब वो बहुत रो रहा है, चल नहीं पाता है, ठीक है। तो इसका एक बार आप फिर से पढ़ लें, ठीक है, और इसका अर्थ जरूर लिख लें एक बार कॉपी पेन में, आपका छह नंबर क्लियर हो जाएगा। धन्यवाद।